आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello friends, आज के क्वेश्चन में हमसे ये पूछा गया है कि क्या रीज़न है ग्रेन्स को ड्राई करने का थॉरोली आफ्टर production. जैसे ही ग्रेन्स का production हो उसके बाद उन्हें जब हम ड्राई करते हैं तो उसका क्या रीज़न है। तो दोस्तों अगर हम बात करें कि जैसे ही हमने production करा ग्रेन्स का तो सबसे पहले उसका क्या करेंगे, हम क्लीन करेंगे, ठीक है, अच्छे से थॉरोली उसको क्या करेंगे, क्लीन करेंगे और उसके बाद उसको क्या करेंगे, ड्राई करेंगे। किसके अंदर ड्राई करेंगे, उनको सनलाइट के अंदर। बिल्कुल ज़्यादा बेनिफिशियल होता है, बहुत ज़रूरी होता है ऐसा, इसलिए होता है because उसका एक रीज़न है कि because कुछ फैक्टर्स होते हैं, हम कह सकते हैं कुछ ऐसे बायोटिक फैक्टर्स होते हैं और अबायोटिक, तो हम यहाँ पे लिखते हैं बायोटिक एंड अबायोटिक, कुछ ऐसे दोनों फैक्टर्स होते हैं बायोटिक और अबायोटिक फैक्टर्स, जो क्या कर सकते हैं, जिनकी वजह से जो ग्रेन्स है उसमें क्या हो सकता है, रिजल्ट हो सकता है, या फिर जो फार्मर्स ने क्रॉप का production किया है वो क्या हो सकती है, ख़राब हो सकती है। इसलिए उन बायोटिक और अबायोटिक फैक्टर्स से बचने के लिए, कहीं उसमें ऐसा तो नहीं है कि मॉइस्चर रह गया हो, ठीक है, जो फसल हुई है अगर उसमें मॉइस्चर रह गया होगा तो ऑब्वियसली अगर हम उसको ड्राई नहीं करेंगे तो वो बहुत ही ज़्यादा ख़राब हो जाएगी। तो ऐसे कुछ रीजंस होते हैं जिसकी वजह से क्या होता है कि उसे बहुत ज़रूरी हो जाता है क्लीन करना और ड्राई करना just after the production. Thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।